Good morning friends, I am sonikajain। आज फिर से आपका मेरा sonikastudyhub चैनल में स्वागत है। आज मैं फिर से आपकी रिक्वेस्ट पर, आपके कमेंट्स पर, आपके मैसेजों पर फिर क्या लेके current affairs, current affairs most important questions. जो लोग सी टेट टेट किसी की भी, कल 24 अक्टूबर है, 24 अक्टूबर यूपीपीएससी का एग्ज़ाम है। जो लोग यूपीपीएससी का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उन्हीं के लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके वो आज इस वीडियो को विदाउट स्किप करे ज़रूर देख लें। इसमें से यूपीपीएससी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ज़रूर आएंगे। यूपीपीएससी का एग्ज़ाम कल 24 अक्टूबर को होने जा रहा है। आप लोग प्लीज़ पूरा वीडियो मेरा ज़रूर देखें। और जो लोग टेट और सी टेट की भी प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं डेली लेके आऊँ। अब आप मेरे पिछले वीडियो को भी देख सकते हैं। और हाँ, आप मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और आपको अगर मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अब मैं आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए अपना वीडियो स्टार्ट करने जा रही हूँ। लेट्स आज मैं आप सभी के लिए लेटेस्ट current affairs लेके आ गई हूँ, जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जो लोग सी टेट टेट जिसकी भी प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आई हूँ। अब मैं स्टार्ट करने जा रही हूँ अपने current affairs, जिसमें मेरा पहला है आईसीआई पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप बीस ट्वेंटी का आयोजन किस देश में हुआ था? और इसका आंसर है यूएई, ओमान। ओके, और इसका इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चंस बताने चाहूँगी। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप विश्व कप बी ट्वेंटी ट्वेंटी को आयोजन यूएई और ओमान देश में हुआ है। संस्करण बीस ट्वेंटी इसका है सातवां। आईसीसी विश्व में क्रिकेट मैच आईसीसी रेगुलर करता है। और थोड़ा सा और है इसका, आईसीसी की फुल फॉर्म है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। ओके, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद स्थापना है इसकी 15 जून 1999 में, और मुख्यालय दुबई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात। ओके, नेक्स्ट मेरा है कानून सूचांक, सूचांक 220 में भारत किस स्थान पर रहा? और इसका आंसर है 79 बी। और थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व न्याय परियोजना के कानून सूचकांक बीस ट्वेंटी के नियत में भारत 139 देशों में भारत 0.50 स्कोर के साथ सेवन पे स्थान पर रहा है, 79वें स्थान पर रहा है।
BJP rule of law index two twenty देशों को ज़ीरो से वन तक के स्कोर के आधार पर रैंक करता है, जिसमें एक कानून के शासन को सबसे मजबूत पालन दर्श दर्शाता है। क्या करता है इसमें? सबसे मजबूत पालन को दर्शाता है। और आगे है थोड़ा तो इसके थ्री देश हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट डेनमार्क है, नॉर्वे है और फिनलैंड है। ओके, उसी क्वेश्चन का जारी करता है वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट। और अंतिम स्थान जिसको मिला था इनमें वो था सबसे लास्ट का पाकिस्तान। ओके, नेक्स्ट मेरा देखिए अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर है ट्वेंटी थ्री अक्टूबर, यानी कि आज ही, आज ही ट्वेंटी थ्री अक्टूबर है। ट्वेंटी थ्री अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस मनाया जाता है। पहला हिम तेंदुआ दिवस तेईस अक्टूबर बीस चौदह यानी थर्टीन अक्टूबर ट्वेंटी फोर्टीन को मनाया गया था। हिम तेंदुआ यानी कि स्नो लेपर्ड को पहाड़ों का भूत के ऊंचे पहाड़ों के विशाल क्षेत्र में रहते हैं। हिम तेंदुए भारत सहित विश्व के कुल ट्वेल्व देशों में चीन, भूटान, नेपाल, पाकिस्तान, रूस और और रूस, मंगोलिया आदि में पाए जाते हैं। वैज्ञानिक नाम क्या है इसका? पैंथोरा अनकिया। ओके, और इसका उद्देश्य क्या है? इस दिन को मनाने का मुख्य उद्देश्य है हिम तेंदुए के संरक्षण महत्व को दर्शाना और इस अद्भुत जानवर के बारे में जागरूकता को बढ़ाना है। नेक्स्ट मेरा है बार बारबाडोस ने ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ को हटाकर अपनी पहली राष्ट्रपति किसे चुना? और इसका आंसर है डैम सैंड्रा मैसन। बारबाडोस गणतंत्र बनाने की तैयारी कर रहा था और बारबाडोस की महारानी जो एलिजाबेथ थी को राज्य के प्रमुख रूप से हटाकर बहत्तर वर्षीय डैम सैंड्रा मैसन को अपनी पहली राष्ट्रपति चुना गया था। ओके, और इसमें है बारबाडोस उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। जो बारबाडोस है कहाँ स्थित है? उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में। बारबाडोस की राजधानी ब्रिजटाउन है और इसकी मुद्रा बारबाडोस डॉलर है। ओके, नेक्स्ट है मेरा गाँव के सरकारी सेवाओं की स्थानीय पहुंच प्रदान करने के लिए प्रशासन गांव के संग अभियान की किस राज्य की सरकार ने शुरू किया था? और इसका आंसर है राजस्थान। राजस्थान सरकार ने दूर दराज के गांव में सरकारी सेवाएं स्थित की थी। और नेक्स्ट है मेरा थॉमस कप बैडमिंटन टूर्नामेंट बीस ट्वेंटी किस देश की पुरुष टीम ने जीता है? इसका आंसर है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया की पुरुष बैडमिंटन टीम ने चीन ने थ्री जीरो से हराकर बीस बाद में पहली बार थॉमस कप ट्रॉफी को जीता है। इसका स्थल है आरहुस। और नेक्स्ट है स्पोर्ट्स बियर ब्रांड की नई विश्व ब्रांड एम्बेसडर कौन थी? दीपिका पादुकोण। ओके, नेक्स्ट है मेरा बीस इक्कीस में होने वाले बर्लिन अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का ज्यूरी अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया था? इसका आंसर है एम नाइट श्यामलन। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं, बर्लिन अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव बीस से दस से बीस फरवरी तक मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय हकलाना एक जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? आपको पता है ये हकलाना दिवस ये है ट्वेंटी टू अक्टूबर को। उन्नीस सौ अट्ठानवे हर साल ये ट्वेंटी टू अक्टूबर को हकलाना दिवस मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का मुख्य उद्देश्य उन लाखों लोगों को जागरूक करना जो हकलाने या जिन्हें बोलने में हकलाने की समस्या होती है।